हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand G K very easy tricks में। तो आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट है दोस्तों, जिन्होंने भी उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल का फॉर्म भरा हुआ है उनके फिजिकल की तिथि घोषित हो गई है और 15 मई से दोस्तों आप लोगों के फिजिकल शुरू होने हैं और 60 ही दिनों का समय के अंतर्गत आप लोगों के फिजिकल पूरे हो जाएंगे। आप ये लेटर देख सकते हैं जो कि प्रेक्षक पुलिस उप महानिरीक्षक कार्मिक के द्वारा भेजा गया है उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के सचिव को, जिसमें साफ-साफ लिखा गया है आरक्षी संवर्ग यानी कि कांस्टेबल संवर्ग में जनपदीय पुलिस, पीएससी, आईआरबी पुरुष और फायरमैन पुरुष और महिला के पदों पर सीधी भर्ती के संबंध में। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि जो 1521 पदों पर पुलिस कांस्टेबल के अंतर्गत विभिन्न पदों में भर्ती आई हुई थी, उनका जो आपका फिजिकल परीक्षा है या शारीरिक मानक दक्षता परीक्षा है वह 15 मई 2022 से कराए जाने हेतु यहाँ पर यह लेटर भेजा गया है। तो पहले हम लेटर पढ़ लेते हैं दोस्तों। बाकी जिन भी दोस्तों ने उत्तराखंड पुलिस के फॉर्म भरे हुए हैं, I think 2.5 lakh से ज़्यादा कैंडिडेट हैं जिन्होंने ये फॉर्म भरा हुआ है, सभी को ऑल the best दोस्तों। बहुत कम समय आपके पास में बचा हुआ है, जल्द ही यूके ट्रिपल एस सी अपने माध्यम से एडमिट कार्ड भी जारी कर देगा आप लोगों के फिजिकल हेतु। तो आप लोग कंटिन्यू अपनी तैयारी करते रहिएगा। 15 के बाद में आपका फिजिकल कभी भी हो सकता है। और अभी दोस्तों जो ये लेटर है ये 5 मई 2022 यानी कि परसों का है, तो फिलहाल आप इस लेटर को कंसीडर करके अपनी तैयारी चालू कीजिएगा। तो पहले पढ़ लेते हैं दोस्तों हम इसको। महोदय, कृपया अपने पत्र संख्या इतना इतना का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा आरक्षी संवर्ग के अंतर्गत आरक्षी जनपदी पुलिस पुरुष के 785, पीएससी पुरुष के 291, फायरमैन पुरुष या महिला के 445, इस प्रकार कुल 1521 पदों हेतु शारीरिक आवेदन करने वाले जनपदवार अभ्यर्थियों की सूचना प्रेषित करते हुए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की शारीरिक मानक या दक्षता परीक्षा की तिथियों को निर्धारित, निर्धारित किया जाता है। ठीक है, उपरोक्त संबंध में अवगत कराना करना पुलिस विभाग द्वारा आरक्षी सीधी भर्ती हेतु आवेदन करने वाले 2,59,672 अभ्यर्थियों की शारीरिक मानक या दक्षता परीक्षा कराए जाने हेतु राज्य के 13 जनपदों में 20 भर्ती केंद्रों का गठन कर संबंधित भर्ती केंद्रों हेतु उत्तराखंड पुलिस आरक्षी तथा मुख्य आरक्षी नागरिक पुलिस या अधिसूचना एवं सशस्त्र पुलिस सेवा नियमावली में निहित प्रावधानों के अंतर्गत चयन समिति का गठन किया गया है। उपरोक्त भर्ती केंद्रों में आरक्षी सीधी भर्ती हेतु आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की शारीरिक मानक या दक्षता परीक्षा दिनांक 15/5/2022 से कराए जाने तथा उक्त शारीरिक मानक या दक्षता परीक्षा हेतु 60 दिवस का समय निर्धारित करते हुए प्रतिदिन प्रत्येक भर्ती केंद्र में 400 अभ्यर्थियों की शारीरिक मानक या दक्षता परीक्षा कराने का निर्णय लिया गया है। साथ ही जनपद चंपावत में संपन्न होने वाले विधानसभा उपचुनाव 29, 30, 31 और 3 तारीख को यहाँ पर शारीरिक दक्षता परीक्षा का आयोजन नहीं किया जाएगा। अतः आरक्षित सीधी भर्ती हेतु आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की शारीरिक मानक या दक्षता परीक्षा कराए जाने के परिप्रेक्ष्य में मुख्यालय द्वारा जनपदवार भर्ती केंद्रों में अभ्यर्थियों की शारीरिक मानक या दक्षता परीक्षा के संबंध में तैयार की गई समर समय सारणी संलग्न कर अग्रेतर कार्यवाही प्रेषित है। तो यहाँ पर ये लेटर दोस्तों आप देख सकते हैं, पुलिस उप महानिरीक्षक कार्मिक का, जो कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के सचिव को भेजा गया है, जिसमें दोस्तों साफ साफ लिख दिया गया है कि 15 तारीख से आप लोगों के फिजिकल शुरू होने हैं और 15 मई से लेकर दोस्तों 15 जुलाई तक लगभग लगभग 30 दिन, मतलब 60 ही दिनों का समय आपको दिया गया है। इसके बीच में आप लोगों के फिजिकल होने हैं और एक दिन में करीबन करीब 400 अभ्यर्थियों का फिजिकल होगा और 20 के आसपास परीक्षा केंद्र निर्धारित किए गए हैं। तो आप सभी लोगों को दोस्तों हार्दिक शुभकामनाएं। आप अपनी तैयारी करते रहिए, अपनी दौड़ को और अच्छी बनाइए। जो लोग लंबी कूद या आपका कोई भी जो पक्ष है जो कमज़ोर है, जैसे कि बॉल थ्रो है, लॉन्ग जंप है, हाई हाई जंप तो है नहीं, ठीक है, बाकी जो ये उठक बैठक है, डिप्स हैं, सभी चीज़ें आप लोग प्रॉपरली करते रहिएगा, क्योंकि फिजिकल आप जितना अच्छा बनाएंगे रिटर्न में आपको उतनी ही सहूलियत होगी, ठीक है। और ऐसे फीमेल कैंडिडेट्स में भी कहना चाहूँगा कि वो भी जो भी उनकी फिजिकल स्टैंडर्ड है फायरमैन के लिए, आप अपनी तैयारी बिल्कुल करते रहें और जितना अच्छा आप लोग फिजिकल बनाएंगे उतनी ही कम मेहनत की आपको फिर रिटर्न में आवश्यकता होती है। तो आप लोगों का टारगेट होना चाहिए दोस्तों कि 90 प्लस का फिजिकल बनाएं और 90 प्लस का नहीं बना पा रहे हैं तो 80 से 90 के बीच का तो ज़रूर बनाएं, क्योंकि अगर आप फिजिकल में कहीं ना कहीं पीछे रह जाते हैं तो फिर रिटर्न एग्जामिनेशन में वो गैप कवर अप करना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो आपका जितना अच्छा फिजिकल होगा उतनी ही आसानी होगी और उतना ही फिजिकल के बाद में आप लोगों को अपना स्टैंडर्ड पता चल जाएगा आपके सिलेक्शन के आप कितने पास हैं या कितना पास नहीं है, क्योंकि 100 नंबर का आपका फिजिकल है दोस्तों और 100 में से अगर आप मैक्सिमम नंबर अचीव कर लेते हैं तो दूसरा जो रिटर्न का 100 नंबर का आपका एग्जाम पेपर होगा उसमें अगर आप उतने नंबर अचीव नहीं भी कर पाते हैं तो भी आप सिलेक्ट होने के कैपेबिलिटी रखते हैं, ठीक है। तो आप लोग तैयारी करते रहें दोस्तों, कम समय बचा हुआ है और जिन लोगों का फिजिकल स्टार्टिंग में ही हो जाएगा उनको थोड़ा नुकसान होगा इस चीज़ का, क्योंकि उनको समय थोड़ा सा कम मिला है डेट के मुताबिक। लेकिन जिन लोगों का फिजिकल बाद में होगा वो लोग अच्छी तैयारी कर सकते हैं, उनको प्रॉपरली समय भी मिल रहा है। तो आप लोग अपनी तैयारी दोस्तों करते रहें। बाकी अगर आपका कोई भी कन्फ्यूजन होगा तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।